नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका News18 के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं आपके साथ अंशिका पाठक। मोदी सरकार की एक और योजना की आज बात होगी। युवा, किसान, नारी, गरीब, ये सब तो पहले से ही आप जानते ही हैं कि इन पर कितनी योजनाएं बन चुकी हैं। PM modi की योजनाओं के केंद्र में ये हमेशा से रहे हैं, लेकिन अब इसमें बच्चे भी जुड़ गए हैं। बच्चों और उनके पेरेंट्स के लिहाज से इसे माइलस्टोन योजना माना जा रहा है, जिससे न सिर्फ बच्चे निवेश का बेसिक सीखेंगे बल्कि आगे जाकर माता-पिता का बोझ भी कम होगा। बच्चों को इस नई गुल्लक के बारे में पूरी जानकारी आसान शब्दों में हम आपको बताने जा रहे हैं। बच्चों और पेरेंट्स को फाइनेंशियली स्ट्रांग करने वाली NPS Vatsalya yojana को हाल ही में वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने लॉन्च किया। NPS vatsalya yojana में निवेश के लिए ऑनलाइन प्लेटफॉर्म भी लॉन्च किया गया। साथ ही इस योजना को सरल और बेहतर समझने के लिए एक बुकलेट भी जारी की गई है। NPS vatsalya yojana के तहत नाबालिग सब्सक्राइबर्स को अस्थायी रिटायरमेंट अकाउंट नंबर यानी permanent retirement account number card भी दिए जाएंगे। चलिए अब इस योजना के बारे में विस्तार से आपको समझाते हैं कि nps किस तरीके से काम करता है, आपको क्या करना है, कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको बहुत ज्यादा जरूरी होंगे। सबसे पहले आपको बताते हैं कि ये योजना आखिर है क्या। इस योजना की घोषणा 2024 में की गई थी। 2024 से 2025 के केंद्रीय बजट के दौरान किया गया और 18 सितंबर 2024 को इसे लॉन्च कर दिया गया। NPS vatsalya yojana ये एक राष्ट्रीय पेंशन स्कीम का विस्तारित रूप है। इस NPS vatsalya yojana के तहत बच्चों की आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए सरकार की ओर से एक महत्वपूर्ण पहल की गई है। सरकार ने निवेश के लिए ऑनलाइन प्लेटफॉर्म भी लॉन्च किया है, जिसके माध्यम से आप भी अपने बच्चों का nps account खोल सकते हैं। अब बड़ा सवाल यह है कि आखिर निवेश कैसे करें, इसे भी जानिए। NPS vatsalya yojana माता-पिता को अपने बच्चे के पेंशन फंड में योगदान करने की अनुमति प्रदान करता है, जो उन्हें उनके उज्जवल भविष्य के लिए वित्तीय सुरक्षा प्रदान करेगा। आपको आपकी जानकारी के लिए यह भी बता दें कि इसकी घोषणा 2024 से 25 के केंद्रीय बजट में पहले ही कर दी गई थी। किसी भी योजना से जुड़ने के लिए यह जानना बहुत ज्यादा जरूरी है कि क्या आप उसके पात्र हैं या नहीं हैं। आयु की सीमा क्या है, इसे जानिए। ये योजना नाबालिग बच्चों के लिए है जिनकी वर्ष 18 से भी कम है। अभिभावक या माता-पिता की भागीदारी क्या होनी चाहिए, इसे भी समझिए। माता-पिता या कानूनी अभिभावक अपने 18 वर्ष से कम आयु के नाबालिग बच्चे के लिए NPS वात्सल्य अकाउंट खोल सकते हैं और उसका प्रबंधन कर सकते हैं। इसके अलावा भारतीय नागरिक होना बहुत जरूरी है, जो अपने बच्चों के लिए वित्तीय भविष्य को सुरक्षित करने के लिए बहुत लंबा सोच रहे हैं। ये योजना उन भारतीय नागरिकों के लिए है। कितना है सालाना औसत रिटर्न, ये भी जानिए। इस योजना के तहत सालाना औसत रिटर्न, एवरेज रिटर्न जिसे कहा जाता है, चौदह प्रतिशत है। यदि तीन साल के बच्चे के लिए आप हर महीने पंद्रह हजार रुपए का निवेश पंद्रह साल तक के लिए करते हैं और इस पर फोर्टीन परसेंट वार्षिक रिटर्न मिलता है आपको, तो पंद्रह साल बाद ये राशि लगभग इक्यानबे लाख से भी ज्यादा हो जाएगी। अब ये भी जान लीजिए कि आपको कौन से डॉक्यूमेंट्स देने हैं। अभिभावकों के लिए, पेरेंट्स के लिए पहचान प्रमाण पत्र बहुत जरूरी है, जिसमें कि Aadhaar card, PAN card, passport या फिर ड्राइविंग लाइसेंस आप दे सकते हैं। आप कहाँ रहते हैं, एड्रेस का प्रूफ भी आपको देना है। कोई भी आधिकारिक दस्तावेज आप दे सकते हैं, ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स भी आप दे सकते हैं जो वर्तमान पते की पुष्टि करता है। नाबालिग के लिए पहचान प्रमाण पत्र बहुत जरूरी है, नाबालिग के लिए आयु का प्रमाण भी बहुत जरूरी है। इसके अलावा mobile phone number, email ID, NPS Vatsalya Yojana के लिए अब आवेदन कैसे करें इसे भी समझिए। ई NPS पोर्टल पर आप जाएंगे और फिर उसमें जो भी डिटेल्स आपसे मांगे जा रहे हैं, रजिस्ट्रेशन का विकल्प चुनने के बाद आप Aadhaar card, PAN number, mobile phone number और इसके अलावा बाकी जानकारी सब कुछ भरेंगे। केवाईसी प्रक्रिया भी होगी, आपके बैंक से की केवाईसी प्रक्रिया पूरी होगी। पीआरएएन नंबर आपको पंजीकरण कराने के बाद स्थायी रिटायरमेंट खाता संख्या दे दी जाएगी। न्यूनतम राशि हजार रुपए से योजना का खाता शुरू आप कर सकते हैं और एक फोटो की भी आपको बहुत ज्यादा जरूरत होगी। इस योजना के तहत यदि माता-पिता 18 वर्ष तक दस हजार रुपए का वार्षिक योगदान करते हैं, इस अवधि के अंत तक 10% की अपेक्षित रिटर्न दर, जिसे आरओआर भी कहा जाता है, लगभग 5 लाख के कोष में बढ़ने का अनुमान है। यदि निवेशक 60 वर्ष तक आयु तक पह-, पहुंचने तक इसको जारी रखते हैं तो फिर इससे ज्यादा अच्छा आपको रिटर्न जो है वो मिलता है। किन बच्चों का अकाउंट नहीं खुल सकता है इसे भी जान लीजिए। इस योजना के तहत उन बच्चों का अकाउंट नहीं खुल सकता जिनके नाम से पहले से ही NPS account है। साथ ही ऐसे उन बच्चों का भी अकाउंट नहीं खुल सकता जिनके पास आवश्यक दस्तावेज नहीं है। बताए गए सभी आवश्यक दस्तावेज इस योजना के तहत अनिवार्य है। तो उम्मीद है अगर आप पात्र हैं तो आप भी मोदी सरकार की इस स्कीम का हिस्सा बनकर अपने बच्चे को सुरक्षित आर्थिक भविष्य की गारंटी दे सकते हैं।